चलो यार, हम लोग अपने कोर्स के अंदर आगे बढ़ रहे हैं और अगर आप पहली बार ये वाली वीडियो देख रहे हो, ये वाली, अभी ये वाली वीडियो, तो मैं आपको बता दूँ ये वाली वीडियो जो है हमारे डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम वाले कोर्स का पार्ट है। मतलब हम लोग स्टार्ट कर चुके थे सीरीज़ डेटा DSA की, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम। आप पूरी सीरीज़ को एक्सेस कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके। साथ ही साथ में आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं उसका पूरा नोट्स यहाँ पे मैंने डाल दिया है। गिटहब के लिंक या गिटहब पे आपको मिल जाएगा, गिटहब की रिपोजिटरी है एंड उसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से भी आप जाके एक्सेस कर सकते हो। साथ ही साथ में आप फॉलो करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जब आप सब्सक्राइब करते हो और लाइक करते हो, कमेंट करते हो तो मोटिवेशन बढ़ता है और जल्दी से वीडियो लाते हैं भाई। थोड़ा सा तबीयत डाउन चल रही तो हो सकता है इधर एक दो दिन गैप हो जाए, बट कंटिन्यू करेंगे फटाफट। चलो, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं abstract data type and arrays. ठीक है, abstract data type and arrays के बारे में हम लोग बताएं, मतलब पढ़ेंगे और काफ़ी चीज़ें समझेंगे। तो Abstract data type इंपॉर्टेंट है, इसका कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, पता है क्यों? बहुत सारे लोग बोल रहे थे सर प्रैक्टिकल कराइए, प्रैक्टिकल कराइए, तो बिल्कुल मैं प्रैक्टिकल कराऊंगा एंड हम जल्दी ही प्रैक्टिकल वाले चीज़ पे चलेंगे। बट अभी कुछ चीज़ें ऑब्वियस ऑब्वियसली बात, आज हम लोग एरे करेंगे तो वो भी प्रैक्टिकल है, बट Abstract Data Types वगैरह समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब बात करते हैं, समझते हैं कि Abstract Data Types क्या है। uh, इसका पूरा नोट्स आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा एंड मिल जाएगा, तो आपको इसकी भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलो, और साथ साथ में हम प्रैक्टिकल करेंगे, तो प्रैक्टिकल करने के लिए हमारे पास यहाँ पे वी एस कोड ओपन है। अब बात करते हैं Abstract Data Types की। Abstract Data Types को समझने के लिए हम बात करते हैं data types की सबसे पहले, एंड फटाफट इसको समझेंगे, ज़्यादा थ्योरी में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, कॉन्सेप्ट को समझेंगे और आगे चलेंगे। data types को समझते हैं। data types क्या होता है, उसके बारे में कैसे ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, ऑलरेडी मैं आपको पिछले वीडियो में समझा चुका हूँ, सब चीज़ पूरा ऑलमोस्ट जावा की कोर चीज़ें बता चुका हूँ। ठीक है, तो आप वहाँ से एक बार देख लीजिए, फिर मैं फिर भी मैं आपको बताता हूँ। डेटा टाइप हमें ये बताता है गाइस कि हम लोग कोई अगर वेरिएबल बना रहे हैं, एनी वेरिएबल, कोई भी वेरिएबल, कोई ज़रूरी नहीं, हम लोग अगर कोई वेरिएबल बना रहे हैं तो उस वेरिएबल के अंदर किस टाइप का डेटा रखेंगे, ये हमें डेटा टाइप बताता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हमने यहाँ पे बना दिया एक डब्बा, ठीक है, ये इसको डब्बा ही लो, एक डब्बा बना दिया, हाँ ये बन गया डब्बा। एंड इस डब्बा, डब्बा इज़ कह सकते हो space in your memory. Memory के अंदर आप छोटी सी स्पेस है, तो मेमोरी के अंदर आपको एक स्पेस मिल गई है एंड इसको हम एक नाम दे देंगे, सपोज हमने नाम दिया एक्स, ठीक है। तो ये जो डब्बा आपको मिला है, जगह मिली है, वो किस टाइप की है, सपोज वो टाइप की इंटीजर की है, तो इंटीजर आपका होता है डेटा टाइप। इतना तो मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ और इतना आप समझ गए होंगे कि ये हमारा data type, this is a data type, ये हमारा डेटा टाइप है। और डेटा टाइप हमें ये बताता है कि हम इसके अंदर किस टाइप का डेटा रख सकते हैं और उस पर कौन कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पे ऑपरेशन वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ऑपरेशन वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप ऑपरेशन समझ पाओगे तभी आप चीज़ों को समझ पाओगे। अब अब आप कहोगे सर ऑपरेशन वर्ड क्यों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप डेटा रखते हो तो डेटा पे ऑपरेशंस भी करते हो। जैसे फॉर एग्जांपल आपने स्ट्रिंग रखा तो स्ट्रिंग पे कुछ और ऑपरेशंस होंगे, आपको कॉन्कैटिनेट करना होगा, आपको इंडेक्स निकालना होगा। लेकिन जब आप इंटीजर होगा तो दो इंटीजर को जोड़ना हो सकता है, सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो अर्थमेटिक ऑपरेशन होंगे। बात समझ समझना। तो ये प्रिमिटिव डेटा टाइप है, प्रिमिटिव डेटा टाइप है। तो डेटा टाइप समझ गए, डेटा टाइप मतलब कि हम किस टाइप का डेटा रख रहे हैं और उस डेटा पे कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया, तो यार डेटा टाइप हमारे पास दो तरीके के हैं। एक प्रिमिटिव डेटा टाइप जो हम लोगों ने सीखा था, बेसिकली ये जो डेटा टाइप थे ये हमें लैंग्वेज के साथ मिल जाते थे। तो जैसे आपने इंटीजर देखा होगा, इंटीजर इंटीजर आपने इंटीजर देखा होगा, इंटीजर, इसी तरह बाइट, फ्लोट, शॉर्ट, आठ डेटा टाइप थे जावा में, वो प्रिमिटिव डेटा टाइप थे, ठीक है। ऐसे करके मैं आठों नहीं लिखूंगा, बट यहाँ पे एक डबल लिख देता हूँ, डबल बोले तो डबल धमाल, ठीक है। और non primitive data types basically, या फिर यूजर डिफाइंड data types बोले या फिर रेफरेंस डेटा टाइप बोले, इसको यूजर क्रिएट करता है। हम लोग भाई क्रिएट करते हैं अपने अनुसार से, अपने यूज़ के हिसाब से, ठीक है। ये यूज़र है, यूज़र इसको क्रिएट करता है। दोनों में अंतर है, बताइए, बात को समझिएगा। यहाँ पे प्रिमिटिव data types में एग्जाम्पल के लिए आप देखो, यहाँ पे हमने एक इंटीजर बना दिया x equal to ten, and ये इंटीजर से आप सारा कहानी समझ सकते हो। X equal to ten समझा, यहाँ पे मैंने बता दिया। लेकिन अब देखो, आपको तो कुछ नहीं पता यहाँ पे, आपने सिर्फ इंटीजर x equal to ten लिया। अब मेमोरी में इस ये कैसे इंप्लीमेंट किया जा रहा होगा, इंटीजर कैसे मेमोरी एलोकेट हो रही होगी, कैसे डी एलोकेट हो रही होगी, कैसे इसके अंदर टेन जा रहा होगा, कैसे इसका वेरिएबल डिफाइन हो रहा होगा, एवरीथिंग आपको कुछ नहीं पता, ठीक है। दैट मीन्स डेटा स्ट्रक्चर भी बन रहा है बट आपको कुछ पता भी नहीं है। बात को समझिए, डेटा स्ट्रक्चर भी बन रहा है बट आपको कुछ पता, डेटा स्ट्रक्चर या डेटा को स्टोर भी हो रहा है, आपको कुछ पता नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे जो ऑपरेशंस हो रहे हैं, ऑपरेशंस हो रहे हैं, ये भी हो रहे हैं और आपको कुछ नहीं पता। आप दो इंटीजर को ऐड कर रहे हो, दो इंटीजर को सब्ट्रैक्ट करोगे, अर्थमेटिक ऑपरेशंस करोगे, वो भी नहीं पता। लेकिन कहीं ना कहीं इसकी इंप्लीमेंटेशन भी तो की गई होगी। आप ये सोचो, मेमोरी में इम्प्लीमेंटेशन कहीं ना कहीं इसकी इंप्लीमेंटेशन भी की, की गई होगी। मेमोरी में इसका कोड भी तो लिखा गया होगा, इसका कोड भी लिखा गया भाई। अगर इसका कोड ही नहीं होता तो आप ये यूज़ कैसे कर पाते? बात को समझिए, बात को समझना, ठीक है। तो यहाँ पे आप y ले लेते हो 15, आप डबल ले लेते हो, आप फ्लोट ले लेते हो, ऐसा करके जो आप वेरिएबल्स लेते जाते हो, जो data types, जो वेरिएबल जिस डेटा टाइप का लेते जाते हो, आप ऑपरेशंस कर पाते हो, लेकिन उसकी भी इंप्लीमेंटेशन कहीं ना कहीं लिखी होगी। इसकी जो इंप्लीमेंटेशन एंड कोड है, इसकी वर्किंग है, ये सब आपसे एब्स्ट्रैक्ट एब्स्ट्रैक्ट करके रखा गया, एब्स्ट्रैक्ट रख करके रखा गया। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब क्या है भाई? हाइडिंग इंप्लीमेंटेशन या हाइड इंप्लीमेंटेशन, इंप्लीमेंटेशन को हाइड कर देना, इंप्लीमेंटेशन को हाइड कर देना और दिखाना क्या, सिर्फ फीचर्स को, फीचर्स को शो करना, फीचर्स को शो करना, फीचर्स को शो करना। समझ गए मेरी बात? फीचर्स को शो करना मतलब करेगा क्या, ये हमें शो करना है, बट कैसे करेगा ये हमें हाइड करना है। यही होता है Abstract Data Type. तो आप दोनों, या abstract not abstract data type, तो आप दोनों पॉइंट्स यहाँ पे समझ गए कि एक्चुअली डेटा टाइप क्या है और एब्स्ट्रैक्शंस क्या है। डेटा टाइप क्या है, एब्स्ट्रैक्शंस क्या है। डेटा टाइप एंड एब्स्ट्रैक्शंस दोनों बात आई थिंक समझ गए आप यहाँ पे। Data types and abstractions. Data type है किस टाइप का डेटा हम ले रहे हैं, अपने वेरिएबल के अंदर, कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं उसमें, ये हमें बताता है डेटा टाइप। साथ ही साथ में एब्स्ट्रैक्शन या एब्स्ट्रैक्ट हमें ये बताता है कि चीज़ों को कैसे हाइड करना है, इंप्लीमेंटेशंस को कैसे हाइड करना है और कैसे शो करना है। अब यहाँ पे जब आप अपना खुद का डेटा टाइप बनाओगे, जैसे फॉर एग्जांपल आपने यूजर डेटा टाइप बना दिया, तो उसके कौन कौन से ऑपरेशंस होंगे, ठीक है, कौन कौन से ऑपरेशंस होंगे, ये सब चीज़ आपको बतानी होगी। या जैसे फॉर एग्जांपल एरे हमारे पास डेटा टाइप है, एरे डेटा टाइप है, तो एरे के भी तो कुछ ऑपरेशंस ऑपरेशंस हैं, जैसे एरे में डेटा को पुश करना, निकालना, ट्रेवर्स करना, तो ये सारे भी ऑपरेशंस हैं, ठीक है। तो इसके भी ऑपरेशंस होंगे, जो आप यूजर डिफाइंड डेटा बनाओगे इसके भी ऑपरेशंस होंगे, लेकिन इसका स्टैंडर्ड कौन बनाएगा भाई? स्टैंडर्ड, हर एक डेटा टाइप के स्टैंडर्ड कौन बनाएगा? अब गाइस बात को समझिएगा कि एक्चुअली Abstract Data Types क्या होते हैं। आपको दोनों वर्ड्स यहाँ पे समझ में आ गए हैं कि एक्चुअली एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है और डेटा टाइप क्या होता है। डेटा टाइप ये बताता है हमें डेटा के बारे में कि कौन किस टाइप का डेटा आपको रखना है, एंड ऑपरेशंस। एब्स्ट्रैक्ट मतलब हमें ऑपरेशंस को एब्स्ट्रैक्ट रखना है या चीज़ों को एब्स्ट्रैक्ट रखना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल एब्स्ट्रैक्ट का एब्स्ट्रैक्ट का एग्जांपल और देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल आप गूगल सर्च करते हो तो गूगल सर्च पे आप कुछ इनपुट करते हो और आपको रिजल्ट मिल जाता है, लेकिन आपको ये तो पता नहीं कि कैसे रिजल्ट आ रहा है। तो इसी का इसी को बोलते हैं एब्स्ट्रैक्शन। कैसे काम हुआ, ठीक है। यहाँ पे दो वर्ड्स हैं, एक है क्या काम हो रहा है, ठीक है, जिसको फीचर बोलते हैं, और एक कैसे काम हो रहा है, कैसे काम हो रहा है। तो कैसे को हम हाइड कर देते हैं, कैसे काम हो रहा है, हाउ हाउ इंप्लीमेंटेशन की बात हो रही है, क्या काम हो रहा है, व्हाट, तो व्हाट को हम दिखाते हैं, इसको शो करते हैं, ठीक है। व्हाट को हम क्या करते हैं, शो करते हैं, इसको हम शो करेंगे, फीचर्स को हम शो करेंगे और आ, कैसे कैसे काम करना है इसको हाइड करेंगे। तो यहाँ भी Abstract Data Types है। अब Abstract Data Types क्या करता है, ये डिफाइन करता है, ऑब्वियसली बात है, ये एक मॉडल डिफाइन करता है डेटा टाइप का, ठीक है। It is a model for data structure, it is a model for data structure. अभी बात को समझिएगा, पूरी कहानी खत्म नहीं हुई। It is a model for किसके लिए, फॉर डेटा स्ट्रक्चर। जो आप डेटा स्ट्रक्चर बनाते हो उसका एक मॉडल है, डेटा स्ट्रक्चर जो आप बनाते हो उसका एक मॉडल। अब मॉडल मतलब क्या है, बात को समझिए। जो आपने डेटा बनाया उसका एक डेटा स्ट्रक्चर जो आप बनाओगे या किसी भी डेटा स्ट्रक्चर का कहीं मॉडल होता है जो डिफाइन करता है, बात को समझिएगा, जो डिफाइन करता है, डिफाइन करता है, डिफाइन करता है the data type without specifying the implementation, ठीक है। अब मेन चीज यहाँ बात को समझिएगा, जो डिफाइन करता है डेटा टाइप के बिहेवियर को, बोले तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। तो डिफाइन करेगा क्या, डिफाइन करेगा डेटा टाइप के बिहेवियर को, data type behaviour, data type behaviour, ये इंपॉर्टेंट है भाई, behaviour word is very important, behaviour word is very important. तो ये डिफाइन करेगा डेटा टाइप के बिहेवियर को विदाउट स्पेसिफाइंग, विदाउट स्पेसिफाइंग मतलब विदाउट भी इंपॉर्टेंट है, without specifying, without specifying, without specifying मतलब हमें स्पेसिफाई नहीं करना चीज़ों को, without specifying implementation, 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 आई थिंक आप समझे, नहीं समझे तो समझाता हूँ। तो एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप किसी भी डेटा स्ट्रक्चर को बनाने का एक मॉडल है जो हमें ये बताता है कि डेटा स्ट्रक्चर क्या ऑपरेशंस करेगा, लेकिन कैसे करेगा इसको छुपा के, विदाउट स्पेसिफाइंग। मतलब हमें इंप्लीमेंटेशन कैसे करना है ये छुपा लेना है, बट क्या-क्या काम करना है ये Abstract Data Type हमें बताता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक एरे है, let's, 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 let's see the example. तो एग्जांपल में बहुत सिंपल सा लूंगा, एक एरे है, एरे है तो एरे एक डेटा स्ट्रक्चर है, ऑब्वियस सी बात है, डेटा को स्टोर करता है। लेकिन एरे पे बहुत सारे ऑपरेशंस है। तो ADT को समझने के लिए, Abstract Data Type को समझने के लिए एरे एक बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है। एरे बहुत बढ़िया चीज़ है। देखो इस पे बहुत सारे ऑपरेशन, पहले चीज़ तो ये डेटा को स्टोर करेगा, ठीक है, डेटा को स्टोर करेगा, बट इसके बहुत, बहुत सारे ऑपरेशंस होंगे, बहुत सारे ऑपरेशन, ऑपरेशंस होंगे। बात को समझना, जैसे फॉर एग्जांपल ऑपरेशंस मतलब जैसे इसके अंदर कोई डेटा को ऐड करना हुआ, ठीक है, डेटा को ऐड करना, push the data, push the data, then data को रिमूव करना भी हो सकता है, रिमूव, डेटा को गेट, फेच या गेट। तो ये मैंने कुछ ऑपरेशंस लिख दिए, तीन, तीन मैंने यहाँ पे ऑपरेशन लिख दिए। तो अब जब एरे बनाओगे आप, या जब एरे डेटा, डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करोगे, तो ये तीनों ऑपरेशंस आप यूज़ करोगे, पुश, रिमूव एंड गेट। ये सिर्फ मैंने एग्जांपल लिया, और भी हो सकते हैं, बट बात को समझना। अब ADT क्या है, इसमें रोल प्ले करता है। ADT रोल ये प्ले करता है कि जब डेटा स्ट्रक्चर बनाएगा तो ADT रिप्रेजेंट करेगा इतने पार्ट को बस, ठीक है, data structure and its operations या operations, but only the operations, only the behaviour, how data structure behaves, यही मैं ADT बताता है। मतलब ये सिर्फ, ये सिर्फ फोकस कर रहा है बिहेवियर पे, बिहेवियर पे, बात को समझिए, बिहेवियर मतलब फंक्शनैलिटी पे फोकस करता है, but how this functionality are done, कैसे काम कर रहा है, पुश कैसे काम कर रहा है, ADT हमें नहीं बताएगा, इंप्लीमेंटेशन अलग-अलग हो सकती है। रिमूव कैसे काम कर रहा है, गेट कैसे काम कर रहा है, बाकी ऑपरेशन कैसे हो रहे हैं, नहीं, ADT हमें इंप्लीमेंटेशंस नहीं बताता है। सो आई थिंक आप समझ गए, इससे बहुत सारे फायदे हैं, बट और, और भी एग्जांपल हो सकते हैं, और एग्जांपल समझ-, समझाता हूँ मैं। जैसे फॉर एग्जांपल स्टैक, जैसे फॉर एग्जांपल स्टैक, स्टैक भी, स्टैक से भी हम ADT बहुत समझ सकते हैं। तो स्टैक एक क्लासिक डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसके अंदर आप लास्ट इन फर्स्ट आउट करते हो, और जो लास्ट में गया वो फर्स्ट। जैसे मान लो आपने किताबें रखी, तो पहली किताब आपने रख दी, देन आपने दूसरी किताब इसके ऊपर रख दी, फिर आपने तीसरी किताब रख इस पर ऊपर रख दी, तो आपने पहले ये रखी, फिर ये रखी, फिर ये रखी, तीन रखी। तो आप इन कर रहे हो, इधर से इन कर रहे हो, इन, लेकिन जब आप आउट करोगे तो जो लास्ट में आपने रखी थी उसको आउट करोगे। तो ये होता है last in first out stack, stack होता है, ठीक है, लास्ट इन फर्स्ट आउट पे काम करता है, L in last in first out, LIFO पे काम करेगा। अब इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे समझना, समझना, इसके बहुत सारे ऑपरेशन है। अगेन इस पे भी आप पुश करोगे, ठीक है, इस पे पॉप करोगे मतलब निकालोगे वही, देन पीक करोगे, पीक करोगे, ठीक है, and then peek means basically return the item at the top of the stack without removing it, ठीक है। देन आप चेक करोगे इज एम्प्टी। अब ये ऑपरेशन मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप याद ना कर लो, इसलिए बता रहा हूँ कि आप ADT को समझो, ठीक है। तो ये सारे ऑपरेशंस हैं। अब ADT हमें यही बताएगा कि how this stack behaves, ADT हमें यही बताएगा how this data structure behaves. Yes, ADT यही बताएगा how data structures behave, या ADT defines the behaviour of the data structure without specifying the implementation. तो इसकी इंप्लीमेंटेशन पे ADT नहीं ध्यान देगा, सिर्फ ये बता रहा है बिहेवियर, ये डेटा, डेटा स्ट्रक्चर कैसे बिहेव कर रहा है, बस। इंप्लीमेंटेशंस अलग अलग भी हो सकती हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इंप्लीमेंटेशन डिपेंड करेगा programming लैंग्वेज पे एंड programming लैंग्वेज पे, हार्डवेयर पे, बहुत सारी चीज़ों पे इंप्लीमेंटेशंस डिपेंड करता है। बात को समझ गए? तो ये ADT होता है, ये इंटरव्यू क्वेश्चन है और आपको समझ में आना चाहिए भाई, ठीक है। इंटरव्यू क्वेश्चन है, आपको समझ में आना चाहिए।